थे ही एट कॉछ एंग जो आफ्टर बीफाम है और विन- आफ्टर बेडिखा लिए एक वांटिक निकिता और ही बहुत इन पुर्त इंसक्तर अपीड दे चाने वाले नेचिन कि कौन से ऐसे हाइप जॉँच्ट जो आफ्टर आफ्टर बीफाम है और विदिन आफ्टर दिस जाएट में स्टार्ट कर दूंगी, लास्ट, फाइफ, फोर, फ्री, टुवन, ऐसे कामडाउन स्टार्ट करके, कि कौन सी सालरी हाइस पेंग है, कौन सी सालरी है, स्पेशली आफटर बीफार्म, तो यसे बीफार्म के लिए वीडियो है, और तो मैंने लिस्ट फूरी कलेट कर लिए, जो बीफार्म के बार जोब्स अवेलबल होते हैं, जैसे कि अनलिटिकल केमिस्ट की, फूर इंट्रग इंस्पेक्टर, हॉस्पिटल ड्रग कॉर्डिनेटर, ड्रग थेरेपिस्ट, चेमिकल टेखनीशिन, रग टेखनीशिन, ड्रग इंस्पेक्टर, एल्थ इंस्पेक्टर, फार्मसिस्ट, रिसेर्च ऑफिसर, लाब साइंटिस्ट, रिसेर्च और इवलापन एक्जेक्टिटिव, जो बीफार्म तो बहुत सारी ऐसे कंपनीज हैं, जो हायर करती हैं, after bfarm as an intern जो आपको research के लिए trading करेंगे and then gradually बहुत सारी companies के बाद खुद के अपने master's courses होते हैं जो आपके साथ एक bond के साथ control करते हैं और gradually आपको उसमें train करते हैं और एक bond भी sign कर बाते हैं कि आप उनके साथ stay करने वाले हैं तो scientist position obviously जो आपके बाते हैं जो आपके जुम्लिया डेवल करते हैं और एज भी दीरे थीरे थारी पोस्त पोस्त जाते हैं mostly जो आपके food inspector या drug inspector, health inspector गर के पोस्त हैं ये साले आपके government jobs होते हैं इनके लिए आपको exams qualify लिए पढ़ते हैं कोई बहुत tough competition नहीं है जो आप BFA में पढ़ रहे हो उसी कोई पढ़ना उसी के practice करें सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ें आपकी multiple choice question based होती है तो जो भी लोग prepare कर रहे हैं जी पैट पर गेरा का उनके लिए बहुत ही easy होगा इसको prepare करना similarity for pharmacist also तो इसमें भी आपके पास government and private दोनों डाइस की jobs होते हैं कैट फिला लिएक live session करेंगे जिसमें पूरा detail में discussion करेंगे तो उसमें जो भी student को सबसे जादे interest होगा में starting salaries basic qualification और किन companies में apply कर सकते हो immediately after BFA ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ भी possible नहीं है सिर्फ reason इतना होता कि हमें पता ही नहीं होता है और हम सीथे जाके वही किसी industry में जाके join कर लेते हो और हमें बाकी possibilities ही नहीं पता है तो ऐसे बहुत सारी और possibilities हैं तो start करते हैं कि यह top 5 का video है तो मैं 5 ही discuss करने वाली हूँ तो पहले सबसे last 5 वाली पर discuss करते हैं तो pharmacist की job और यह जो salary यहां पर लिखी हुई है ऐसा कुछ नहीं कि यह last यह सबसे बेकार post है मैं सिर्फ salary wise आगे बढ़ रही हूँ अभी फिलाल के लिए pharmacist में भी यह आपकी private का sector है अगर आप government sector में जाते हैं तो आपका अराम से 25 तो 35 थाउजन यार मेवी 40 थाउजन भी जाता है depending अपॉन आपकी state की या फिर central की vacancy के लिए apply करते हैं तो pharmacist की बहुत सारे हमारे पास options होते हैं main duties discuss कर लेते हैं pharmacist की क्या-क्या है तो आपको करना क्या है compounding करनी है, dispensing करनी है और doctor के जो भी prescription दिया है उसको interpret करना है क्योंकि बहुत बार doctors का है detail में नहीं लिखते हैं short forms use करते हैं या फिर हम जिसको बोलते हैं abbreviations use करते हैं अगर हम medical term की बाद करें तो medical jargons use करते हैं फिर आपको records maintain करने है क्योंकि हर सारी medicine आप over the counter नहीं दे सकते हैं तो कौन सी medicine आप prescription से दे सकते हैं कौन सी over the counter दे सकते हैं उसके लिए आपको rules पता होने चाहिए कौन सा medicine stock expired रे damage हो गया उसको remove करना और time to time update करना ये basic pharmacist की duties होती है इसले आपको पता होना चाहिए anybody जिसमें भी पूरा B-farm का study करा है वही eligible होता है इसमें भी specific qualifications होती है बहुत surgery पर diploma भी eligible होता है कई surgery पर सिर्फ और सिर्फ B-farm ही allowed होता है minimum qualification apply करने के लिए दोनों ही cases में आप एक registered pharmacist होने चाहिए अगर आप immediately B-farm के बाद apply करते हैं तो जब तक आप join करते हैं आपका course complete होना चाहिए और आपने registration के लिए apply कर देना चाहिए तो वो एक बहुत important criteria है for a pharmacist second is अगर आप इसी private organization में apply करते हैं as a pharmacist बहुत सारे बड़े hospitals हैं बहुत सारे इसी retail chains हैं जहां पर as a pharmacist apply कर सकते हो and then you can start working at this basic salary तो starting salary variable हो सकती है private organizations भी इससे बहुत जादा pay करते हैं depending upon आप कौन से city में tier 1 city, tier 2 city कहां पर आप apply कर रहे हैं कहां पर आप recite कर रहे हैं second आप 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 है medical representative medical representative की भी flexible salary है 15 to 25 starting जाती है per month depending upon आपने कौन सी company में apply कर रहा जो regional company है तो आपके salary packages कम होंगे, काफी कम होंगे पर अगर आप किसी अच्छी कमनी में apply करते हो as a medical representative तो आपकी salary बहुत बहुत हाई होंगी and additional perks भी बहुत सारे होते हैं basically duties क्या है आपको promotion करना है और medicines को sale करना है, medical equipments को sale करना है to the doctors, to the pharmacist या ऐसे कोई भी medical से related, medical profession से related लोगों को customer relationship build करना है, sales lease generate करनी है, companies meeting attend करना होता है, reports or presentations बनाना होता है, तो basically काफी हद तक field work का job है and बहुत ही exciting job है, बहुत सारे opportunities भी होती है, अब हर opportunity है, ऐसी job के साथ थोड़े थोड़े कुछ ऐसी चीज़े भी आती है, जो आपको लगेगा बहुत जादा travel करना है, अगर आपको नहीं पसंदे, you are more of a office kind of a person, तो don't go for it, otherwise, यहाँ पे possibilities बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छा गरोग कर सकते हैं, बहुत ही कर दिया है, यहाँ पे कुछ नब कुछ क्लिनिकल डेटाज रिकॉर्ड होते हैं, क्लिनिकल ट्राइल्स कंड़क्त होते हैं, तो ऐसी जितनी भी कंपनीज हैं, वो हाइर करते हैं लोगों को, स्टुडेंट्स को बेसिकली क्लिनिकल ट्राइल्स कंड़क्शन में उनको हेल्प करें, अब सीनियर पोस्त पर नहीं जाएंगे, अगर आप एंफाम ही जाओगे, तो भी आप स्टार्टिंग में सीखोगे चीज़ों को, तो बीफाम में इसा ही होता, जो क्लिनिकल ट्राइल्स के प्रोटोकॉल्स हैं, अब सब्सक्राइल – प्रोटोकॉल्स करोगे, जो अटिक्स कमिटी है जो डिकत्स के साथ आप एक उन्खरा का कॉंट्राइक करते हैं, उनको करते हैं जो भी आपकी कंपनी, यो गि कि we वो सारे चीज़ें को साथे अरे आध तू चेक अर्डें की वो सारी चीज़ें को रही हैंक SansMe मत्रहएं ila बन जाएंगे, जैसे किसी भी कंप्री में पिले कई साल काम करते हैं, फिर आप मैनेजीरियल पोस्ट पे आते हो, तो ऐसे इसमें भी होता है, फिले आप फार्मसिस की जॉब करोगे, हॉस्पिटल फार्मसिस, कम्यूटी फार्मसिस जो भी है, पर देन उसके बाद जब आपक इसकी रहती है, फार्मसी मैंजर की, तो यह आपका एक जॉब जो है, यह फील्ड वर्क से रिलेटेड नहीं है, आपका जो भी स्टोर होगा, या जो भी स्टोर की चेन होगी, आपको उसको हैंट करना है, देन आ जाते हैं हमारी सबसे जादा जो डिमांड में रहती है जॉ एर साथ भी स्टोरॉपर फार्मसिस तो यह Government आपना जोरोगा, जोरोःंन देन श्टोर फार में आस। से के साथ, जोरोजगे आपना जोर्मिन नमाए regular की स्टोर रहा को हैँ अधुेशा कालन का साथ, थीसने अज्कली तूरोड मतलब नास्टोर् सारी ओश्यं परृट्स में गलत लिख दिया, then Ministry of Health, H&L, Indian Railways, ESIC, इसमें बहुत सारे आपके state और central की ऐसी vacancies हैं, जिनने specifically pharmacist की vacancies जो release करते हैं और वहाँ पे आप जॉइन कर सकते हैं after specific exams, इनके exams बहुत सारे निकलते रहते हैं, हर state का लग होता हूं को अपने state का ही registered pharmacist चाहिए, Central में आपके पास choice होती है, Central में आपके पास choice होती है, Central में आप apply कर सकते हो पर again उसमें state wise vacancies होती है, depend करता है आपका उसमें कहां selection होगा, कि state में selection होगा, then estimated salaries हैं यह जो D.I.E. अगे रखीं, बहुत अची salary है, maximum salary ही है, इसमें minimum qualification आपको BFARM ही चाहिए, हाँ पर बहुत सारे पर ऐसा भी होता है कि MFARM करके, D.I.E. अगे minimum qualification में, आप MFARM करके उसके बाद उसको कुछ experience चाहिए होता है, industrial, some 18 months or something, कुछ experience चाहिए होता है, तो वो बहुत सारे variable है, depending upon आप कहां, कि state के लिए apply कर रहे हो, again, यह pharmacist की jobs and then drug technicians, तो these were the top 5 jobs according to me, और मैं इंको rate नहीं कर रही की basis पर था, और बहुत सारे jobs हैं, जिनको हम individually discuss कर सकते हैं, तो अगर लगता है इन में से कोई भी और चीज़ों में आप interested हो, तो इसको comment section में drop करीए, कि किसके बारे में आपको specific जानना है, कैसे questions कूछे जाते हैं, कौन जी companies hire कर रही हैं, क्या packages दे रहे हैं, किस state में क्या possibilities ह तो अगर इस सारे चीज़े discuss करनी है, then let me know, okay, then like, share and subscribe to learn medicine by Dr. Nikita, thank you all of you.